अनामयम के सभी दर्शकों को सादर प्रणाम। काफ़ी लोग ठंड से बहुत ज़्यादा पीड़ित होते हैं और जल्दी जल्दी बीमार हो जाते हैं। तो आज मैं आपको बताता हूं कि ऐसे लोग जिनका नाक ज़्यादातर बंद रहता है, उस कंडीशन को किस तरह से ठीक किया जा सकता है। जो लोग जल्दी जल्दी कोल्ड कोर्जिया, जुकाम इत्यादि से परेशान होते हैं, उनको kapalbhati का अभ्यास करना चाहिए। और kapalbhati भी किस तरह से आज मैं आपको बताता हूँ। यूँ तो आपको पता ही होगा कि kapalbhati किस तरह से किया जाता है, लेकिन आज मैं आपको एक अलग तरीका बताऊंगा जिसके द्वारा हम अपने नस्ल को साफ रख सकते हैं और बार-बार होने वाली कोल्ड कोर्जिया से छुटकारा पा सकते हैं। तो जिस तरह से अनुलोम विलोम किया जाता है, वो हमें मुद्रा लेकर सबसे पहले लेफ्ट जो हमारा नोस्ट्रिल है उससे हमें 30 स्ट्रोक्स लगाने हैं। तीसरा स्ट्रोक थोड़ा लंबा रहेगा और हमें बाह्य कुंभक का अभ्यास करना होगा। इसके पश्चात हमें 30 स्ट्रोक्स राइट वाली नोस्ट्रिल से लगाने हैं। तीस तीस स्ट्रोक्स लेफ्ट और राइट नोस्ट्रिल से लगाने के पश्चात हमें 50 स्ट्रोक्स नॉर्मल kapalbhati के करने चाहिए। पचासवां स्ट्रोक थोड़ा लंबा और उसके पश्चात बहिर्कुंभक। यदि हो सके तो महाबंध का भी अभ्यास किया जा सकता है। महाबंध की वीडियो के लिए आई बटन पर आप देख सकते हैं। इसके पश्चात सूर्य नमस्कार का अभ्यास हमें अवश्य ही करना चाहिए। सूर्य नमस्कार दो राउंड से लेकर बारह राउंड तक आप अभ्यास कर सकते हैं। जलनेति का अभ्यास अटमोस्ट इंपॉर्टेंट, जलनेति जरूर करें। नाक बंद होने की कंडीशन में जल नेति को अवॉइड कर सकते हैं, अन्यथा जब आपकी नाक खुल जाती है तब आपको जलनेति का अभ्यास करना ही चाहिए। और प्राणायाम में सूर्य भेदन प्राणायाम, अनुलोम विलोम और उज्जयी, इस सीक्वेंस में हमें प्राणायाम का अभ्यास करना चाहिए। 15 से 20 दिन में कैसी भी कंडीशन है, इन क्रियाओं के द्वारा आप लगातार होने वाले कोल्ड कोर्जिया को ठीक कर सकते हैं, बार-बार होने वाले जुकाम को ठीक कर सकते हैं। आशा है यह वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। आने वाली वीडियो में आपसे फिर मिलता हूं, तब तक के लिए सादर प्रणाम, आरोग्यवान भवतु।